जिस तरह एक पेड़ की जड़ें उसकी वृद्धी और फलने फूलने को निर्धारित करती हैं, उसी तरह हमारी संगत भी हमारे जीवन की दिशा और सफलता को निर्धारित करती है। अच्छे दोस्त हमें सही रास्ते पर ले जाते हैं जबकि बुरे दोस्त हमें भटका सकते हैं और हमारे जीवन को नश्ट कर सकते हैं। बुद्ध ने हमेशा इस बात पर जोर दिया कि सफलता और खुशी पाने के लिए बुरी संगत से वचना आवश्यक है। उन्होंने सिखाया कि हमारी संगत हमारे विचारों, भावनाओं और कारियों को प्रभावित करती है। और यदि हम खुद को उन लोगों से घेरते हैं, जो नकारात्मक और बुरी आदतों में लिप्त हैं, तो हम भी उन आदतों को अपना लेंगे और अपनी क्षमता को कम कर देंगे। एक शांत गाव में, एक रामू नाम का लड़का रहता था जिसे अपनी परिश्रम और इमानदारी के लिए जाना जाता था, वह हमेशा दूसरों की मदद करने के लिए तयार रहता था और अपने जीवन में सफलता पाने का सपना देखता था, हालांकि कुछ समय बाद वह उन दोस्तों की संगत में पढ़ गया, जो जुए, चोरी और बेईमानी में लिप्त थे, शुरू में रामू ने अपने दोस्तों के कारियों को अंदेखा करने की कोशिश की, लेकिन धीरे धीरे वह उनके प्रभाव में आ गया, वह जुए में शामिल हो गया, छोटी छोटी छ चोरी करने लगा और अपने लाब के लिए लोगों को धोखा देने लगा, रामू के माता पिता और दोस्तों ने उसे चेतावनी दी और उसे अपने दोस्तों को छोड़ने के लिए कहा, लेकिन वह उनकी बात नहीं सुनता था, वह उनकी संगत में इतना लिप्त हो गया था कि उसे सही और गलत में अंतर करना भी मुश्किल हो गया था एक दिन रामु को चोरी करते हुए रंगे हातों पकड़ लिया गया उसे ग्रामीनों के सामने शर्मिंदा किया गया और पुलिस ने उसे गिरफतार कर लिया रामु के जीवन में अंधकार छा गया और उसे अपनी गलतियों का गहरा अफसोस हुआ जेल में रहते हुए रामु को एक बौध भिक्षु से मिलने का मौका मिला भिक्षु ने रामु की कहानी सुनी और उसे समझाया कि उसकी परेशानियों की जड़ उसकी बुरी संगत है उन्होंने रामु को सलाह दी कि वह अपने अतीद को छोड़ दे अपने मन को शुद्ध करे और अच्छे दोस्तों की संगत में रहने की कोशिश करे भिक्षु के शब्दों से रामु के दिल में जागरिती हुई उसने अपनी पिछली गलतियों का पच्छतावा किया और अपने जीवन को बदलने का संकल्प लिया जेल से छूटने के बाद रामु ने अपने पुराने दोस्तों से दूरी बना ली और उन नए दोस्तों की संगत में शामिल हो गया जो अच्छे संसकारों वाले और सकारात्मक सोच रखने वाले थे रामु ने अपनी बुरी आदतों को छोड़ दिया और अपने जीवन को नए सिरे से शुरू किया वह फिर से इमानदारी और परिश्रम से काम करने लगा और अपने जीवन में सफलता हासिल की वह दूसरों की मदद करने के लिए भी समर्पित हो गया और अपने अनुभवों से सीख लेकर युवाओं को मार्ग दर्शन देने लगा यह बौध कहानी हमें याद दिलाती है कि हमारी संगत हमारे जीवन पर गहरा प्रभाव डालती है यदि हम खुद को अच्छे दोस्तों से घेर लेते हैं तो हम सकारात्मक सोच विकसित कर सकते हैं अपने जीवन में सफलता प्राप्त कर सकते हैं और दूसरों की मदद कर सकते हैं लेकिन अगर हम खुद को बुरी संगत से बचना एक ऐसा विशय है जो सदियों से लोगों के लिए चिंता का विशय रहा है बुध ने भी इस विशय पर कई प्रवचन दिये हैं उन्होंने कहा है कि बुरी संगत से बचना हमारे जीवन में सफलता के लिए सबसे महत्वपूर्ण बातों में से एक है बुरी संगत से बचने के लिए कुछ महत्वपूर्ण सुझाव अपने आपको सकारात्मक लोगों से घेरें अपने आसपास ऐसे लोगों को रखें जो आपका समर्थन करें और आपको प्रेरित करें ऐसे लोगों से दूर रहें जो आपको नीचे खींचते हैं या आपको नकार अत्मक्ता की ओर ले जाते हैं अपने मूल्यों को जानें और उन पर अडिग रहें अपने लिए एक मजबूत मूल्य प्रणाली विक्सित करें और उन पर हमेशा अडिग रहें। जब आप अपने मूल्यों को जानते हैं और उन पर अडिग रहते हैं तो आप उन लोगों से प्रभावित नहीं होते हैं जो आपको उन से दूर ले जाना चाहते हैं। स्पष्ट सीमाय निर्धारित करें उन लोगों के साथ स्पष्ट सीमाय निर्धारित करें जिनके साथ आप समय बिताते हैं। उदाहरण के लिए, यदि आप जानते हैं कि कोई मित्र आपको नकारात्मक्ता की ओर ले जाता है, तो आप उनके साथ समय बिताने में कटौती कर सकते हैं, या केवल उन स्थितियों में ही उनके साथ समय बिता सकते हैं, जहां आप जानते हैं कि आप सकारात्मक रह सकते हैं। अपनी आंतरिक आवाज सुनें जब आप उन लोगों के साथ होते हैं जो आपको नीचे खींचते हैं तो आप अक्सर एक आंतरिक चेतावनी महसूस करेंगे अपनी आंतरिक आवाज सुनना महत्वपूर्ण है और उन लोगों से दूर रहना चाहिए जो आपको असहज या अवांचनीय महसूस कराते हैं अपने आप पर भरोसा रखें आप एक अद्वितिय और मूल्यवान व्यक्ति हैं अपने आप पर विश्वास करें और अपने लिए वही चुनें जो आपके लिए सबसे अच्छा है आपको उन लोगों को खुश करने की जरूरत नहीं है जो आपको बदलना चाहते हैं बुरी को जानकर और उन पर अडिग रहकर स्पष्ट सीमाय निर्धारित करके अपनी आंतरिक आवाज सुनकर और अपने आप पर विश्वास करके आप बुरी संगत से बच सकते हैं और अपने जीवन में सफलता और खुशी पा सकते हैं रामु के गाव लोटने पर वह एक नया व समझा करना शुरू किया जिससे उन्हें उनकी समस्याओं को दूर करने और बहतर जीवन जीने में मदद मिली रामु की कहानी गाव में फैल गई और लोग उसे एक महान शिक्षक मानने लगे वह उन लोगों के लिए एक प्रेरणा बन गए जो अपने जीवन में बदलाव चाहते थे एक दिन रामु ने अपने पुराने दोस्तों से मुलाकात की वह उनके जीवन में हुए बदलावों को देख कर चौँक गया वे अब जुए चोरी और बेईमानी में लिप्त नहीं थे वे अब इमानदार और मेहनती थे और अपने जीवन में खुश थे रामु ने उनसे पूछा कि उनके जीवन में क्या बदलाव आया है उन्होंने कहा कि यह रामु की शिक्षाओं ने उन्हें बदल दिया है उन्होंने महसूस किया कि उनकी पुरानी आदतें उन्हें कहीं नहीं ले जा रही थी और उन्होंने एक बेहतर जीवन जीने का फैस सकता है रामु गाव में रहता रहा लोगों की मदद करता रहा और उन्हें एक बेहतर जीवन जीने का रास्ता दिखाता रहा वह एक महान शिक्षक और प्रेर्णा का स्रोत बन गया इस कहानी से हमें पता चलता है कि हमारी संगत हमारे जीवन को निर्धारित करती है अच्छे दोस्त हमें सही रास्ते पर ले जाते हैं, जबकि बुरे दोस्त हमें भटका सकते हैं। यदि हम सफलता और खुशी चाहते हैं, तो हमें अपने आपको सकारात्मक प्रभावों से घेरना चाहिए और उन लोगों से दूरी बनानी चाहिए जो हमें भटकाते हैं। धन्यवाद झाल